Hello everyone, welcome to our channel. आज के इस ट्यूटोरियल में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ब्यूटीफुल सी मटका नेक ब्लाउज़ की कटिंग एंड स्टिचिंग, जो कि ऑल टाइम फैशन में रहता है। सो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले कपड़े को डबल फोल्ड कर कर ब्लाउज़ की लेंथ मेज़र करना है। ब्लाउज़ की जितनी भी लेंथ चाहिए उसमें वन प्लस कर दीजिए। देन आपको करना है चेस्ट के अकॉर्डिंग कपड़े को फोल्ड, जो कि मैंने किया हुआ है। टेन इंचेस लिया हुआ है मैंने, डबल फोल्ड मेरा कपड़ा। देन हम टू एंड हाफ पर मार्किंग करेंगे नेक की, सिक्स इंच पर हम शोल्डर की मार्किंग करेंगे। आर्म होल हम सिक्स एंड हाफ इंच लेंगे। इसके बाद इन्हें मिलाकर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। देन हमें करना ये है कि आर्म होल की गोलाई मेज़र करनी है, जो कि हम वन एंड हाफ इंच पर करते हैं। बैक साइड में हमेशा वन एंड हाफ पर ही गोलाई दी जाती है। ओके, अब हम इसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे लेंथ वाइज। अब चेस्ट जो है मैंने कपड़े को उसी के अकॉर्डिंग फोल्ड किया है। बस वेस्ट में से आप चेस्ट में जितना भी लेते हैं उससे एक इंच कम कर दीजिए और तिरछी लाइन खींच दीजिए। अब मैं नेक जो ले रही हूँ वो ले रही हूँ ट्वेल्व इंचेस। हमेशा आप नेक जो है बंद भाग में से ही लीजिए। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। उसके बाद में नेक में मैं उधर भी टू एंड हाफ इंचेस लूँगी और सीधी लाइन मिला देंगे। आप नेक की लंबाई आपके अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम कर सकती है। अब मैं इसे कट कर दूंगी, लेकिन ध्यान रहे आपको गले को नहीं कट करना है, नेक का जो है उसे नहीं कट करना है, उसे एज इट इज़ रहने देना है। ओके, अब हमने बुकरम ले ली है। बुकरम पे आपको आपका नेक की मार्किंग करनी है, तो सबसे पहले लेंथ ले लेते हैं नेक की। देखिए हमारा जो बुकरम है वो काफ़ी लंबा है, लेकिन नेक पे हमें ट्वेल्व इंचेस पर ही लेना है, ठीक है। उसके बाद मैं टू एंड हाफ पर बुकरम पे मार्किंग करूँगी। बुकरम मेरी डबल फोल्ड है, डबल फोल्डेड साइड में ही हम नेक की मार्किंग कर रहे हैं। उसके बाद इधर से भी टू एंड हाफ पर मार्क कर दूँगी। गाइज़ मेरी बुकरम एक्स्ट्रा है, आप आपका जो भी नेक है उससे वन इंच ही एक्स्ट्रा बुकरम ले। ये मेरे पास पीस पड़ा हुआ था सो मैंने यही ले लिया। अब मैं जो आपको तरीका बताने वाली हूँ वो मटका नेक बनाने के लिए बहुत ईजी है। ट्वेल्व के हम तीन पार्ट कर रहे हैं, तो इसके हिसाब से मैंने तीन हिस्से कर कर चार चार इंच पर निशान लगा दिया है गैप पे, ठीक है। इससे मटका नेक बनाने में आपको बहुत आसानी मिलेगी। अब उसके बाद में क्वार्टर इंच छोड़कर थोड़ा सा हम इसे अंदर की तरफ उतारेंगे नेक को। देखिए ये जो हमें अंदर की तरफ उतारना है वो इस चार इंच वाले निशान तक उतारना है।
आपको इससे शेप देने में बहुत आसानी होगी, जिन्हें नहीं आता है, जो बिगिनर है। ठीक है, इस तरीके से करने के बाद में जो आठ इंच पर एक निशान लगाया था, ये देखिए वहाँ से मैं दो इंच बढ़ा रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा डिप नहीं चाहिए तो आप डेढ़ इंच या एक इंच भी ले सकती है। ठीक है, मैंने दो इंच लिया है, मुझे थोड़ा डिप बनाना है इससे।
इस तरीके से अब हम शेप ड्रॉ करेंगे। इससे शेप बनाने में आपको काफ़ी सारी गाइडलाइंस मिल गई है। आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल इजीली शेप क्रिएट हो जाएगा और बिल्कुल भी मेहनत भी नहीं लगेगी। और मेज़र इस तरीके से करने से शेप बिल्कुल परफेक्ट बनेगा, कहीं से बड़ा या छोटा ऐसा कुछ नहीं होगा। तो आप ये मेथड एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही हेल्पफुल रहेगी आपके लिए। सो गाइस, अब हमें क्या करना है, वन वन इंच एक्स्ट्रा लेकर बुकरम के बाहर की तरफ निशान लगा देना है। इस तरीके से निशान लगा दिया है, मैं इसे कट कर दूंगी।
कट करने के बाद का इसी जो बुकरम का पीस है उसे हमें एक कपड़े पर प्रेस करना होगा। ये जो मैंने बुकरम ली हुई है ये प्रेस से चिपकने वाली है आयरन से। ये देखिए मेरा राउंड में मटकी ने कट हो गया है ये पीस। अब इसे मैं एक फैब्रिक पर अटैच करूँगी। तो फैब्रिक पर अटैच करने के लिए हमें इसे आयरन से चिपकाना है, ये चिपकने वाला है। शाइनिंग वाली जो तरफ है उसे कपड़े के अंदर की तरफ रखिए, बाहर की तरफ शाइनिंग वाला नहीं रहना चाहिए क्योंकि शाइनिंग वाली तरफ ग्लू होता है। ये देखिए इस तरीके से मैंने चिपका दिया है। ठीक है, अब इस कपड़े को कट कर देंगे। अब हमें जो कपड़ा कट करना है इससे थोड़ा थोड़ा सा एक एक इंच हम बाहर की तरफ कट करेंगे क्योंकि हमें इसे ओटना होगा, फोल्ड करना होगा। इसलिए बुकरम के बाहर हम एक एक इंच एक्स्ट्रा कर कर पूरे राउंड में कट कर लेंगे। अब इसे डबल फोल्ड कर लेंगे और उसका सेंटर मार्क कर लेंगे और कट लगा लेंगे छोटा सा, ताकि हमें सेंटर पता चल जाए। तो इस तरीके से मैंने सेंटर में छोटा सा कट लगा दिया है। सेम इसी प्रोसेस से हमें हमारा ब्लाउज़ भी ले लेना है और उसके भी सेंटर में कट लगा देना है। ठीक है, आप चाहे तो इन दोनों कट को मिलाकर एक सीधी लाइन कर कर मशीन लगा दीजिए, तो उससे क्या होगा कि आपको बुकरम वाला नेक अटैच करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इस कट को और इस कट को इस तरीके से आप मिलाकर एक सिलाई लगा सकते हैं। इससे नेक अटैच करने में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आती है। सीधी सिलाई जो हमें दिख रही है सीधा सीधा, इसी तरीके से हम सीधी सिलाई लगा सकते हैं। ठीक है, अब उसके बाद में अब आपको इसे अटैच कैसे करना है ये मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए जो कपड़ा है उसकी सीधी तरफ है, मेरा जो ब्लाउज पीस है उसकी मैंने राइट साइड ही ली हुई है और इस तरीके से हमें गोलाई में पूरे में मशीन लगा देना है अंदर की तरफ। ठीक है, तो मैं सबसे पहले तो मशीन लगाने से पहले जो आधा इंच हमने कपड़ा एक्स्ट्रा लिया था, एक से आधा इंच, उससे हम बुकरम की तरफ फोल्ड कर रहे हैं और लेकिन नोचेस लगा देंगे छोटे छोटे से क्योंकि फोल्डिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। तो पहले आप फोल्ड कर लीजिए क्योंकि बाद में मैं फोल्ड करने में थोड़ी दिक्कत आती है। इसे सबसे पहले इसे फोल्ड कर लीजिए।
ये जो फोल्डिंग है हमारी अंदर की तरफ़ दब जाएगी, इसलिए आप डबल फोल्ड रहने दीजिए, एक बार सिंगल ही फोल्ड कर दीजिए। तो इस तरीके से मैं पूरे में फोल्ड कर दूँगी। अब फोल्ड करने के बाद देखिए मैंने सेंटर में स्टिच दे दी है, जो मैंने आपसे कहा था कि स्टिच देने से हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी ये कट की जगह, ठीक है। अब हम नेक पे स्टिच देंगे अंदर की तरफ बुकरम में। देखिए इस तरीके से स्टिच देंगे थोड़ी थोड़ी दूरी की गैपिंग पर, ज़्यादा गैप नहीं ले रही हूँ मैं। हमने जो सिलाई लगाई थी सीधी, उससे हमें काफ़ी हेल्प मिलेगी। देखिए मटकी नेक के पूरा शेप के अकॉर्डिंग है तो हम इसे पलटा रहे हैं, तो उस सिलाई की वजह से कहीं भी झोल नहीं आएगा, क्योंकि अच्छे से कपड़ा सेट हो चुका है हमारा। तो आप वो सिलाई ज़रूर लगा लें। देन हमें क्या करना है, ये जो फैब्रिक एक्स्ट्रा है कट कर देना है। तो अब हम फैब्रिक को कट कर देंगे, हमारा मेन फैब्रिक और ये बुकरम वाला फैब्रिक दोनों कट कर दिए। उसके बाद हमें नॉचेस लगाना है। पूरे नेक में इसी तरीके से छोटे छोटे से नॉचेस लगाना है, लेकिन ध्यान रहे कपड़ा हमारा ना कटे या सिलाई ना कटे हमारी। तो पूरे में नॉचेस लगाने के बाद इसे टर्न करना है हमें इस तरीके से, ये इजीली टर्न हो जाएगा गाइस। ये देखिए इस तरीके से टर्न होने के बाद अगर आप चाहते हैं कि आप थोड़ा सा पाइपिंग के जैसा इसे थोड़ा बाहर रखें तो आप बाहर भी रख सकते हैं, लेकिन मैंने कोई गोल्डन कपड़ा नहीं लिया है तो मैं इसे बाहर नहीं रख रही हूँ। सो ये आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको इसे बाहर रखकर पाइपिंग जैसा शेप देना है तो जो बुकरम पर मैंने कपड़ा प्लेस किया था आप वो गोल्डन कलर का ले लें तो आपकी पाइपिंग जैसा भी दिखेगा, या आपकी किसी साड़ी का कंट्रास्ट का कलर भी आप ले सकती है, तो इससे काफ़ी अच्छा लुक आ जाता है।
लेकिन मुझे सिर्फ रेड में ही चाहिए था, इसीलिए मैंने डिफरेंट फैब्रिक के लिए आए।
ओके, अभी देखिए मैंने नेक में पूरे में ऑल ओवर स्टिचिंग दे दी है। अब स्टिचिंग देने के बाद अगर आप लेस नहीं लगाना चाहती तो आप एज इट इज़ रहने दीजिए, लेकिन मैं इसमें लेस अटैच करने वाली हूँ। तो ये देखिए गोल्डन लेस में लगाऊंगी एंड ये गोल्डन लेस में थोड़ी दूरी पर लगा रही हूँ नेक से। आप देख पा रहे होंगे मैंने मशीन से पास से ही दिखाया है, थोड़ी थोड़ी सी दूरी पर रख रही हूँ, बिल्कुल पास से नहीं लगा रही हूँ, थोड़ा पाइपिंग वाला लुक देने के लिए। सो गाइस ये मेरा मटका नेक रेडी है, मैंने इसमें डोरी लगा दी है। आई होप ये ट्यूटोरियल आपके लिए हेल्पफुल रहा हो और इस तरीके से आप मेज़र कर कर बहुत ही ईजीली ये मटका शेप क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।